क्राइम ब्रांच धार एवं टांडा पुलिस ने पाँच वर्षों से फरार जघन्य अपराधों में लिप्त शातिर बदमाश को पकड़ने में सफलता प्राप्त की है। बदमाश को गिरफ्तार कर लाते हुए रास्ते में अज्ञात 15-20 लोगों ने पुलिस पार्टी पर जानलेवा हमला किया। संयोग से इस घटना में पुलिस व क्राइम ब्रांच के किसी भी अधिकारी व जवानों को चोट नहीं आई, किंतु क्राइम ब्रांच का वाहन क्षतिग्रस्त हो गया।
धार जिले में लूट डकैती जैसे गंभीर अपराधों में लिप्त बदमाशों को गिरफ्तार करने में धार पुलिस को निरंतर सफलता प्राप्त हो रही है। बदमाशों पर की जा रही कार्रवाई के चलते उनके हौसले टूटते जा रहे हैं। चार नवंबर को जब लूट डकैती के शातिर बदमाश मुकेश पिता रीछू को धार क्राइम ब्रांच एवं टांडा पुलिस गिरफ्तार कर ली, तभी रास्ते में पंद्रह बीस अज्ञात लोगों ने पुलिस पार्टी पर जानलेवा हमला किया, जिसमें पुलिस पर फायरिंग भी की गई, लेकिन सभी लोग सकुशल बदमाश को लेकर टांडा पहुंचे। इस घटना में क्राइम ब्रांच का वाहन क्षतिग्रस्त हो गया। गिरफ्तार शातिर बदमाश पर पांच हजार का इनाम था तथा ये धार के टॉप टेन बदमाशों में से एक था। शातिर बदमाश ने धार, इंदौर सहित प्रदेश के कई जिलों के अलावा महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात में भी लूट की घटनाओं को अंजाम दिया था। महेश की गिरफ्तारी को पुलिस की बड़ी सफलता माना जा रहा है। इससे पूछताछ में कई अन्य बड़े खुलासे होने की संभावना है। धार से सुरेश तिवारी की रिपोर्ट।